नमस्कार, कॉटन कॉम्प्लेक्स मॉर्निंग पॉडकास्ट में आपका स्वागत है। आज सोमवार छब्बीस जुलाई। सबसे पहले अगर हम वीकली आउटलुक की बात करें तो पिछले हफ्ते में cotton के प्राइसेस के अंदर हमने बेतहाशा अच्छी तेजी बनते हुए देखी। हमने देखा कि cotton के प्राइसेस पच्चीस हजार आठ सौ चालीस का लेवल ओपन हुआ, हाई में छब्बीस हजार आठ सौ नब्बे का लेवल छुआ, जबकि ओपन होने के बाद थोड़ा पुल बैक जरूर दिखाया था, बट ओवरऑल फंडामेंटल्स को देखते हुए मार्केट में बड़ी तेजी बनी और प्राइसेस छब्बीस हजार छह सौ बीस के ऊपर क्लोज होता हुआ दिखाई दिया। टेक्निकली अगर हम बात करें तो शॉर्ट कवरिंग, मतलब जिन्होंने भी शॉर्ट कर रखा था वो कवर कर रहे हैं और इसके चलते ही प्राइसेस में बड़ा गेन आया है। वॉल्यूम में सवा दो परसेंट का गेन आया, ओपन इंटरेस्ट में काफी बड़ा फॉल आया जो कहीं ना कहीं संकेत देता है शॉर्ट कवरिंग की वजह से मार्केट में तेजी बनी। वहीं कॉटन सीड ऑयल के एक अगस्त वायदे की अगर हम बात करें तो प्राइसेस दो हजार नौ सौ पंद्रह का लेवल ओपन हुआ, बट प्राइसेस हायर साइड में सस्टेन बिल्कुल नहीं कर पा रहा था। उनतीस सौ बीस का काफी इंपॉर्टेंट हर्डल था, ये तोड़ ही नहीं पा रहा था, जिसकी वजह से एक बड़ी गिरावट भी हमने आते हुए देखी जो सत्ताईस सौ चालीस का करीब का सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दिया। बट जिस ढंग से हमने एडिबल ऑयल कॉम्प्लेक्स में cotton में तेजी बनते हुए देखी और सप्लाई कंसर्न के चलते फिर से प्राइसेस में शॉर्ट कवरिंग आई और शुक्रवार के सेशन में हमने देखा अट्ठाईस सौ अस्सी पे जाके मार्केट क्लोज होता हुआ दिखाई दिया। शॉर्ट कवरिंग आई जिसका मतलब है कि जो प्रेशर बना था पूरे हफ्ते में वो निकल गया है और अब फंडामेंटल भी मार्केट मजबूत हो रहा है जो कहीं ना कहीं प्राइसेस को सपोर्ट करेगा। बट अगेन उनतीस सौ बीस का लेवल काफी इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि इसके ऊपर ही तेजी बन सकती है, अदरवाइज मार्केट एक दायरे में रहेगी। वहीं कपास अप्रैल वायदे की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हमने फ्रेश बाइंग बनते हुए देखी है। प्राइसेस ने तेरह सौ पिचहत्तर का लेवल खुलने के बाद कंटिन्यू वन साइड पॉजिटिवनेस ही दिखाया है, जो ऊपर में हमने चौदह सौ बीस का इंपॉर्टेंट हर्डल था यहाँ पे टेस्ट करते हुए देखा है। तो ओवरऑल अगर हम बात करें एडिबल ऑयल कॉम्प्लेक्स के साथ साथ कॉटन कॉम्प्लेक्स के अंदर भी तेजी बनी हुई है, चाहे हम इंटरनेशनल फैक्टर की बात करें चाहे डोमेस्टिक फैक्टर की बात करें। वहीं अगर डोमेस्टिक फैक्टर की बात करें तो हमने देखा कि Bathinda साइड में या पंजाब साइड में हमने देखा Pink bollworm की वजह से कॉपर क्रॉप में कुछ डैमेजेस हुई है, जिसकी वजह से प्राइसेस को सपोर्ट मिल रही है। महाराष्ट्र में भी जो फ्लडिंग जैसी सिचुएशन बनी है ये भी कहीं ना कहीं इम्पैक्ट कर रहा है एकरेज को, जो कहीं ना कहीं प्राइसेस को सपोर्ट करेगा। चाइना में हमने देखा कंटिन्यू बाइंग चल रही है क्योंकि U S cotton more lucrative दिखाई दे रहा है, जिसकी वजह से इंटरनेशनल कॉटन के प्राइसेस भी नब्बे सेंट के करीब बिल्कुल ट्रेड कर रहे हैं। चाइना कॉटन या नो कॉटन दोनों में ही अच्छी तेजी बनी हुई है। कॉटन सीड ऑयल केक के अंदर भी टाइट सप्लाई सिचुएशन की वजह से प्राइसेस को कंटिन्यू सपोर्ट मिल रहा है। लॉन्ग टर्म व्यू तो पॉजिटिव है, बट उसके लिए तीन हज़ार तीन हज़ार पचास का लेवल तोड़ के होल्ड करना काफी इंपॉर्टेंट है, जो ऊपर में बत्तीस सौ से तैंतीस सौ का भी लेवल दिखा दे, क्योंकि सी आई आई ने भी जो कंजप्शन एस्टिमेट रखा है वो करीबन तीन सौ तीस लाख बेल का रखा है, जो कहीं ना कहीं एक सप्लाई शॉर्टेजेस का हिंट देती है। हम भी जानते हैं कि अगले दो तीन महीने तक कोई बड़ा सप्लाई नहीं रहेगा मार्केट में, टाइट सप्लाई रहेगी। But cotton seed oil cake में तकलीफ ये है कि तीन हज़ार का भाव आने पे कहीं ना कहीं लेवल ही थोड़ी कमजोर पड़ जाती है, क्योंकि अभी भी कोरोना का जो कंसर्न है वो मार्केट में बना हुआ है। तो I think market के अंदर तीन हज़ार का लेवल तोड़ना काफी इंपॉर्टेंट है। जब तक प्राइजेस तीन हज़ार का लेवल नहीं तोड़ता है प्राइजेस एक दायरे में है, बट ये हफ्ता पॉसिबल है कि हम ये लेवल तोड़ते हुए देखेंगे। टेक्निकल चार्ट्स की अगर हम बात करें, ओवरबॉट जरूर दिखाता है cotton, लेकिन अभी भी फंडामेंटल काफी मजबूत है। जब तक छब्बीस हज़ार छह सौ का लेवल ब्रीच नहीं करता है, सत्ताईस हज़ार आठ सौ तक का भी लेवल हम प्राइजेस में आते हुए देख पाएंगे।
मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है यार, मैं
वहीं cotton seed oil cake की अगर बात करें तो प्राइजेस में एक रेक्टेंगुलर पैटर्न बना हुआ है और प्राइजेस बार बार में अट्ठाईस सौ के नीचे का सपोर्ट लेके उठने की कोशिश कर रहा है। पिछले हफ्ते नो डाउट दो सौ मूविंग एवरेज का लेवल तोड़ते हुए बिल्कुल देखा हमने, बट शुक्रवार की जो रिकवरी थी वो फिर से प्राइजेस को दो सौ मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोज करने पे मजबूर कर दिया और ये कहीं ना कहीं बताता है कि जो लॉन्गर टाइम पॉजिटिव है वो इंटैक्टेड है।
अभी इसका मेरा दो किलोमीटर और इसको और पचास किलोमीटर के लिए
यहाँ पे आप देख सकते हैं वॉल्टिलिटी, मतलब चॉपी इंडिकेटर दिखाता है कि मार्केट में वॉल्टिलिटी रहेगी, तो अगले दो तीन सेशन आप समझ के चलिए मार्केट में बड़ी वॉल्टिलिटी बन सकती है।
सर दो मिनट में।
बड़ा ट्रिगर जो मिलेगा वो हमें ट्वेंटी नाइन ट्वेंटी के ऊपर जाने पे तीन हज़ार तीन हज़ार बीस तक का लेवल दिखा सकता है। ओवरऑल स्ट्रक्चर पॉजिटिव है, लेके काम कीजिए। आज के लिए भी ट्वेंटी नाइन ट्वेंटी के ऊपर लेके चलिए ट्वेंटी नाइन एटी के टारगेट के लिए cotton सीड ऑयल के। वहीं cotton भी आज छब्बीस हज़ार चार सौ के ड्रॉप पे लेके चलिए छब्बीस हज़ार छह सौ पचास के टारगेट के लिए। अधिक जानकारी के लिए आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। ओवरऑल कोई भी कमोडिटी का अपडेट लेना है तो बिल्कुल हमारा चैनल सब्सक्राइब करके चलिए। धन्यवाद।